Hello guys, welcome to channel. Guys, icar technician level one का एग्जाम को लेकर आज सभी के पास नोटिफिकेशन पहुंचता है मेल या फिर एसएमएस के द्वारा, तब सब लोग चौंक जाते हैं कि आखिर ये कौन सा एग्ज़ाम है। देखिएगा, ये एक एग्ज़ाम है जो 2021 में आपने इसको फिल किया था और इसका एग्ज़ाम भी हुआ था 2022 में, ठीक है। अब देखिएगा, ये एक नोटिस आया हुआ था, तो इस वीडियो में हम एक चीज़ जानेंगे कि इस बार का लेवल कैसा रहेगा पेपर का, और दूसरी बात यह है कि इस बार की कट ऑफ कितनी रहने वाली है, ठीक। इस बार की कट ऑफ कितनी रहेगी और लेवल कैसा रहेगा, ये सारी चीज़ें वीडियो में देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस नोटिस पे अगर नज़र डालेंगे तो इसमें बोला गया था ना कि आप जो है फॉर्म भरे थे, उसकी परीक्षा हुई थी 28 फरवरी, सेकेंड मार्च, 4 मार्च और 5 मार्च को, ठीक है, जिसका रिजल्ट भी फाइनल डिक्लेयर कर दिया गया 13 जून को, ठीक है। अब यहाँ पर उसके बाद ये चीज़ करी जाती है कि इस परीक्षा को कैंसिल कर दिया जाता है। यहाँ पर देखिए, परीक्षा को कैंसिल कर दिया जाता है। क्यों किया जाता है चारों शिफ्ट की पेपर कैंसिल? वो इस वजह से क्योंकि यहाँ पे इन्होंने बोला ना कि कुछ ऐसी चीज़ें हुई इस परीक्षा में, चाहे चीटिंग हुई, चाहे ऑनलाइन हैकिंग हुई, या फिर घूस के चलते कुछ चीज़ें हुई, जिसको देखते हुए इसने क्या किया, पेपर को पूरी तरीके से कैंसिल कर दिया। अब पेपर कैंसिल कर दिया तो उसके बाद क्या उन्होंने बोला कि री एग्ज़ाम होगा, ठीक है। अब री एग्ज़ाम हो गया तो उसके बाद यहाँ पर आपकी जो है डेट निकाली गई। डेट कब निकाली गई थी? 7 जुलाई और 8 जुलाई की, ठीक है। 7 जुलाई और 8 जुलाई 2023 की डेट निकाली गई, जिसके बाद 10 जुलाई इसमें और ऐड किया गया हाल ही में, ठीक है। अब क्या है, अब सबके पास नोटिफिकेशन पहुँचा है एसएमएस और यहाँ पर ईमेल के द्वारा, तो यहाँ पर सबको लगा कि भैया ये कौन सा एग्ज़ाम है। अब ठीक है, ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई। अब देखिए पेपर का लेवल कैसा है। पेपर जो था पिछली बार जो यहाँ पे पूछा गया था वो हार्ड था। बेसिकली सोशल साइंस तो बहुत ही ज़्यादा हार्ड था, क्योंकि सोशल साइंस इसमें अलग से दिया गया, लेकिन सोशल साइंस के नाम पे ही यहाँ पर यूपीएससी का पेपर पूछा गया था। अब यहाँ पे देखेंगे इस बार अगर पेपर की बात कर लेते हैं दोस्तों, इस बार कैंडिडेट भी बहुत कम आने वाले हैं, क्योंकि देखिए अभी तक हाल ही में किसी को पता भी नहीं था कि इसका री एग्जाम होना है, तो किसी की तैयारी भी नहीं है, सोशल साइंस किसी ने पढ़ा नहीं है, तो इस हिसाब से पेपर का लेवल भी इजी आएगा। और परीक्षा में सिर्फ वही लोग बैठे हैं जिन्होंने पिछली बार परीक्षा दी थी। इसका मतलब क्या है, जितनी बार जितने लोगों ने पिछले परीक्षा दी थी उसका भी लगभग यहाँ पे 40-45% ही लोग परीक्षा देने वाले हैं। तो टोटल इस बार जो एग्जाम में बैठेंगे वो 30-35% से ऊपर नहीं बैठने वाले हैं, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो पेपर का लेवल इस बार का जो रहेगा ईजी टू मॉडरेट रहेगा, ठीक है। अब देखिए टीसीएस करा रही है तो पेपर का लेवल जो है थोड़ा सा अजीब रहता है, इजी टू मॉडरेट रहेगा और अजीब तो आएगा ही, ये तो आप लोग जानते ही हैं, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं यहाँ पर कट ऑफ। कट ऑफ क्या है ये आप जानेंगे पिछले वाली वीडियो से कंपेयर कर, मतलब पिछले वाला जो कट ऑफ आया था फाइनल जिसका रिजल्ट आया था उसको कंपेयर करते हुए यहाँ पे कट ऑफ दिखाने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं सारी चीज़ें। अगर कोई डाउट है तो कमेंट में हमको ज़रूर पूछिए। सबसे पहले इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे और यहाँ से प्रीवियस ईयर का कट ऑफ डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। पहले इसमें वैकेंसी थी 641, ठीक है, और यहाँ पे ये टोटल वैकेंसी थी आपकी कैटेगरी वाइज। उसके बाद इस वैकेंसी में कुछ पद बढ़ गए थे जो 802 हो गए थे, ठीक है। ये ऑल ओवर इंडिया की थी।
641 से पद बढ़कर 802 हो गए थे, जिसमें यू आर तीन सौ पैंतालीस, एस सी एक सौ तेईस, एस टी चौंसठ और ओ बी सी एक सौ नवासी, बाकी ये आपके यहाँ पे ई डब्ल्यू इक्यासी और कुछ यहाँ पे रिजर्व पोस्ट भी रखी गई थी। अब इसके लिए यहाँ पर देखिएगा कि कितनी कट ऑफ गई थी, एक बार ये नज़र डालिएगा। कट ऑफ ये ज़्यादा गई थी इस बार क्योंकि इसमें नकल हुई थी, धांधली हुई थी, उसी वजह से परीक्षा रद्द किया गया। जो इसकी अंतिम, क्योंकि कट ऑफ जो होता है वो लास्ट होता है, क्योंकि इसके बाद वाले बच्चे सेलेक्ट नहीं होते, इसके पहले वाले सेलेक्ट हैं। तो देखिएगा जो जनरली कट ऑफ गई थी वो इकसठ पॉइंट सेवन एट सिक्स, ये नॉर्मलाइजेशन के बाद की कट ऑफ है इकसठ पॉइंट सेवन एट सिक्स। आप सोच सकते हैं सौ में माइनस मार्किंग होने के बावजूद इतना नंबर जो लाया था उसका सिलेक्शन यहाँ पर किया गया था। ठीक है, ये बात यहाँ पर रही इसकी जनरल की। और यहाँ पे एससी की देख लेते हैं, एससी की भी बावन नंबर कट ऑफ गई थी, एसटी की यहाँ पे उनचास पॉइंट आठ नौ थ्री गई थी और यहाँ पे ओबीसी जो कैंडिडेट है उसने अगर अट्ठावन पॉइंट वन सिक्स से ऊपर नंबर लेकर आया था तभी उसका सिलेक्शन इसमें हुआ था। इसी तरीके से ई डब्ल्यू एस के यहाँ पे सत्तावन नंबर कट ऑफ गई थी। बाकी ये यहाँ पर आप देख लीजिएगा अगर आप किसी रिजर्व कैटेगरी में आते हैं तो, ठीक है, ये हो गया। अब आप देखेंगे कि कितना कट ऑफ यहाँ पर पिछली बार गया हुआ था। एक जानना जरूरी है कि इस बार जो है कंपटीशन भी कम है और उसके साथ साथ जितने लोगों ने सिर्फ परीक्षा दी थी सिर्फ उन्हीं लोगों को परीक्षा में बैठने का मौका मिल रहा है। तो कुल मिलाकर ज़्यादा लोग इसमें नहीं बैठने वाले हैं। जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि टोटल इसमें फॉर्म पड़ा था वो पंद्रह लाख के ऊपर पड़ा था। ठीक है, पंद्रह लाख के क्यों पड़ा था, क्योंकि देखिए यहाँ पर पंद्रह लाख पड़ने के रीज़न ये था क्योंकि ये टेंथ लेवल पे थी, मात्र टेंथ जो पास थे वो लोग इसमें फॉर्म भर सकते थे और इसकी डेट भी बढ़ाई गई थी एक बार कि यहाँ पर आप लोग फॉर्म भर लीजिए, तो बहुत सारे लोगों ने फॉर्म भरा था। तो पंद्रह लाख में से मैं मान लेता हूँ कि बारह लाख लोगों ने परीक्षा दी थी इसकी। ठीक है, बारह से तेरह लाख लोगों ने यहाँ पर परीक्षा इसकी दी थी। अब ये उम्मीद आप लगा सकते हैं कि बारह लाख जो कैंडिडेट पिछली बार बैठे थे एग्जाम में, तो इसमें फिर से लगभग यहाँ पर अगर हम सत्तर अस्सी परसेंट अटेंडेंस लेके चलें या फिर उससे कम लेके चलें, फिर भी यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि सात आठ लाख से कम बच्चे इस बार परीक्षा देने वाले हैं। ठीक है, सात आठ लाख से कम बच्चे परीक्षा यहाँ पर नहीं देने वाले हैं, इतने तो परीक्षा देंगे। अब इतने परीक्षा देंगे तो ऑब्वियस सी बात है जहाँ पर चौदह लोगों लाख लोगों ने परीक्षा दी वहाँ पर अब सात आठ लाख लोग देंगे तो कंपटीशन कम होने वाला है। तो अब देखिएगा इस बार का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो क्या रहता है। You are की अगर हम बात कर ले दोस्तों तो you are का इस बार का कट ऑफ जो रहेगा वो छप्पन के अराउंड रहने वाला है। ठीक है, छप्पन के अराउंड रहने वाला है, क्योंकि देखिएगा मैं जैसे कि बता रहा हूँ नकल के बाद नकल हुई इसीलिए तो परीक्षा रद्द हुई थी। फिर यहाँ पर अगर एससी कैंडिडेट की बात कर लेंगे दोस्तों तो एससी का कट ऑफ जो है यहाँ पर ये फोर्टी एट फोर्टी सेवन यहाँ पर रहने वाला, ये एक रफ आइडिया मैं बता रहा हूँ। ठीक है, इतना कट ऑफ यहाँ पर इस बार इसका रहने वाला है। यहाँ पे एसटी की बात कर लेंगे दोस्तों तो इनका यहाँ पे बयालीस के आसपास कट ऑफ रहने वाला है, ठीक है। यहाँ पर अगर यहाँ पे देखिए ओबीसी कैंडिडेट हैं आप, तो अगर आप ओबीसी हैं तो आपका यहाँ पे पचपन नंबर पे सिलेक्शन होने वाला है इस बार का, ठीक है। पचपन नंबर का अगर यहाँ पे भर्ती प्रक्रिया पूर्ण रूप से अच्छी रही, बिल्कुल यहाँ पे कोई भी यहाँ पे अनहोनी ना हुई, जैसे कोई भी बाहरी लोग इसमें ना सेंध लगाए, तो आपका कट ऑफ ऐसा ही रहेगा। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो इनका यहाँ पे बावन तिरपन नंबर यहाँ पर जा सकता है। ये एक रफ आइडिया है सोचते हुए। तो कुल मिला के बात ये है ना कि आपका जो टारगेट होना चाहिए वो साठ नंबर के ऊपर का होना चाहिए। ये टारगेट में बात कर रहा हूँ क्योंकि टारगेट लोग अचीव नहीं कर पाते, उसके आसपास ही रहते हैं। तो टारगेट आप साठ प्लस बना के चलिए, माइनस मार्किंग है ही है, पेपर का लेवल भी ठीक ठाक रहने वाला है। तो इतना अगर आप करके चलते हैं तो निश्चित रूप से इस एग्जाम में इस बार आप अपना सिलेक्शन कन्फर्म मान लेंगे। तो।